Hey hello guys, welcome back to another brand new video. मेरा नाम असद, आप देख रहे हैं crypto TV India YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे Ftx token के बारे में। Ftx वालों ने जो है बैंकरप्सी के लिए अभी फाइल कर दिया है, यानी कंपनी जो है पूरी तरह डूब चुकी है। अगर अब ftt token का क्या होगा, उसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे मार्केट के हाल में। सबसे पहले मार्केट का हाल देख लेते हैं, मार्केट अभी कैसा परफॉर्म कर रही है। बिटकॉइन के डोमिनेंस की अगर हम बात करें 37.9% है, एथेरियम की 18.8% और टोटल मार्केट कैप की बात करें तो 854 बिलियन डॉलर्स की है। लास्ट 24 आवर्स के अंदर मार्केट जो है 3% गिरी है। कल जो है यहाँ पे, कल नहीं परसों यहाँ पे सीपीआई डेटा आने के बाद हमें बिटकॉइन के प्राइस में थो, थोड़ा अपसाइड मूवमेंट देखने को मिला था, लेकिन बिटकॉइन जो है दोबारा से अभी 16,800 डॉलर के आसपास चला गया है। और क्या बिटकॉइन जो है 10 से 12,000 डॉलर जा सकता है? जी हाँ, पॉसिबिलिटी ये है कि यहाँ पे 10 से 12,000 डॉलर जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी जो है मार्केट में इतना फंड फैला हुआ है। एक और अगर बैड न्यूज़ आती है कोई तो यहाँ पे बहुत बहुत ज़्यादा डाउनफॉल जो है क्रिप्टो करेंसी के अंदर हमें देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं एक्सआरपी की। एक्सआरपी का जो केस है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो सकता है और एक्सआरपी इस केस को विन कर सकता है। तो अगर आप एक्सआरपी में इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हैं तो अभी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है। और यहाँ पे अगर हम बात करें मैटिक की, मैटिक कॉइन जो है बहुत अच्छी बाइंग रेंज के अंदर चल रहा है। एक डॉलर के अंदर अंदर आप जो है इसमें ज़रूर अपनी पोजीशन बना लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैटिक के जो है बहुत सारी पार्टनरशिप्स हो रही हैं, तो मैटिक एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है। अब यहाँ पे हम देख लें, यहाँ पे crypto TV India YouTube channel YouTube channel भी है और हमारा Telegram channel है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे ये ग्रुप आपको क्यों ज्वाइन करना ज़रूरी है, ये Telegram channel ज्वाइन करना क्यों ज़रूरी है, यहाँ पे सबसे पहले आपको एक पिंड पोस्ट मिलेगी, what is portfolio management. Portfolio management आखिर क्या है, छः मिनट छियालीस सेकंड की ये जो ऑडियो है इसको अगर आप एक बार सुन लोगे ना, आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट को लेके, क्योंकि यहाँ पे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने लूना कॉइन को देखा होगा, Ftx coin को देखा होगा कि जिन लोगों ने सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट में पैसा लगाया होगा, सोचो वो उनके सभी पैसे तो ज़ीरो हो गए, वो तो मतलब बिल्कुल उनके पैसे ख़त्म हो गए। तो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और यहाँ पे एक से ज़्यादा एक्सचेंजेस पे भी आपका अकाउंट होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर आपका Binance पे अकाउंट है तो M E X C Huobi global description में लिंक है, वहाँ पे भी साइन अप कर लीजिए। अगर इंडिया के किसी और एक्सचेंज पे आपका अकाउंट है और WazirX पे नहीं है तो WazirX का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो एक्सचेंजेस मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उन पे आप चाहे जाके साइन अप करिए और वेरिफिकेशन कर लीजिए और अपने पोर्टफोलियो को भी डिवाइड करिए और अपने फंड्स को भी अलग-अलग एक्सचेंजेस में डिवाइड करके रखिए। मान लो कोई वर्स्ट केस सिनेरियो आता है और आपको विड्रॉल ही नहीं मिलता, जिस तरह अभी Ftx exchange वालों ने अपना विड्रॉल जो है बंद किया हुआ है।
अभी बात कर लेते हैं F T X token F T T token के बारे में। तो यहाँ पे करंट प्राइस की अगर हम बात करें तो 2.44 डॉलर्स चल रहा है। यहाँ पे 3.68 डॉलर से जो लो बनाया है इसने 24 आवर्स का 2.29 डॉलर्स, अभी 2.44 डॉलर जो है करंट प्राइस चल रहा है। रैंक की बात करें तो 75 रैंक था, अभी 93 रैंक पे पहुँच चुका है। रैंक भी गिरता जा रहा है और मैंने कल ही एक वीडियो बना के बोला था कि यहाँ पे और भी वर्स्ट चीज़ें जो हैं Ftx token के साथ हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ पे इनकी जो लीगल टीम थी वो भी क्विट कर चुकी है और भी बहुत सारे लोग जो हैं इनका साथ छोड़ चुके हैं। और Binance ने एक सहारा देने की मतलब ऐसे दिखावा किया और उसके बाद जो है Binance ने भी इनको छोड़ दिया और Binance ने जो है इनको एक्वायर नहीं किया, जिसकी वजह से यहाँ पे एक्चुअली ये सारा फंडा जो है Binance की वजह ही, सीजेड की ट्वीट्स की वजह से ही शुरू हुआ और यहाँ पे लोगों का बहुत ज़्यादा पैसा डूबा है। क्या आपने ftt token में इन्वेस्टमेंट किया हुआ था? अगर इन्वेस्टमेंट किया हुआ था तो आपका कितना लॉस जो है Ftx token में हुआ है? अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पे Ftx और Ftx US और एलमेंडा जो यहाँ पे ये तीन कंपनीज़ हैं, तो ये जो है फाइल चैप्टर 11, चैप्टर 11 जो है बैंक्रप्सी यानी कंगाली को जो है वो डिक्लेयर करेंगे और अभी इनके पास जो है यहाँ पे सारा का सारा पैसा जो है वो ख़त्म हो चुका है। एक हफ्ते के अंदर अंदर क्रिप्टो एक्सचेंज Ftx जो है वो बिल्कुल जा चुकी है और प्रपोजिंग एंड एक्विजिशन Binance ने भी यहाँ पे एक्विजिशन के लिए जो है यहाँ पे Binance ने एक्वायर करने की कोशिश की लिक्विडिटी प्रॉब्लम्स को यहाँ पे दूर करने के लिए, लेकिन वो नहीं कर पाई और अभी यहाँ पे पूरा कोलैप्स होने के बाद अभी जो है Ftx exchange बैंकरप्सी के लिए जो है फाइल कर रही है। SBF जो CEO और फाउंडर थे यहाँ पे जो है सैम बैंकमैन फ्राइड, उन्होंने जो है अपनी पोजीशन से रिज़ाइन कर दिया गया है। और देखते हैं अब जो भी नई अपडेट्स होंगी आपको crypto TV India YouTube channel पे मिल जाएंगी। क्रिप्टो के रिलेटेड सभी अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलेंगी और जो भी नई न्यूज़ एंड अपडेट्स इंस्टेंटली जो आपको मिलेंगी वो Telegram channel के ऊपर मिलेंगी, क्योंकि वीडियो बनाने में टाइम लग जाता है और टेलीग्राम पे इंस्टेंटली वो चीज़ें शेयर हो जाती हैं। Thank you very much. मेरा नाम है असद, आप देख रहे थे crypto TV India YouTube channel. Have a safe investment.